सब्सक्राइब करें अपने दोस्तों के साथ और वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें आज हम बात कर रहे हैं विज्ञान एवं प्राधोगी की विज्ञान एवं प्राधोगी की सब दे समाजवार्थ व्यवस्था का भौतिक आधार होते हैं समय समय पर आवश्यक्ता नुसा समाजिक वा आर्थिक विकास के उद्देश्यों को पूरा करने है तू विभिन छेत्रों में व्यग्यानिक और विचारकों ने महतपूर्ण योगदान दिया है चिकित्सा की देशी प्रणाली आयुरवेद थी जो प्राचीन काल में विक्सित हुई यहां तक कि योग को आयुरवेद के संबद विज्ञान के रूप में विक्सित किया गया आज हम इसी प्रकार के कुछ प्राचीन विज्ञानिकों की बात करेंगे और उनके विज्ञान को दिये गए योगदान पर चर्चा करेंगे सबसे पहले बात करेंगे हम महर्जी पतंजली की महर्जी पतंजली को योग दर्सन का पिता कहा जाता है योग को विवस्थित रूप से प्रस्तुत करने वाले ये प्रथम व्यक्ति थे योग के 105 ने सूत्रों का उन्होंने संकलन किया था ये एक निबंधा कार थे उन्होंने प्राचीन भारती चिकित्सा प्रणाली यानी आयुर्वेद लिखा था पतंजली की जीव समाधी तिरुपटूर ब्रह्म पुरेश्वर मंदिर में है अब हम बात करेंगे योग की योग आयुर्वेद से संबंधित एक विज्ञान है जो कि प्राचीन भारत में बीना दबाओं के सारीरी केवा मांसी किस्तर पर जिकित्सा करने हे तुँ इसे विक्षित किया गया अब हम बात करेंगे प्राचीन भारती वैज्ञानिक चरग की ये प्राचीन भारती योशदी विज्ञान के जनक थे इन्होंने पाचन और प्रतिरक्षा जैसी अवधाडाओं को प्रस्तुत किया तो प्राचीन भारती यौसदी विज्ञान के ये जनक थे, राजा कनिश के दरवार में ये राजवैद, मतलब साही डॉक्टर आप इन्हें कह सकते हैं, चरक संहिता नामग्रंध की रशना भी इन्होंने ही की, अगर हम चरक संहिता की बात करें, तो चिकित्सा पर इनकी उले सक्षा के बारे में बताने वाले ये पहले व्यक्तित थे, अब हम बात करेंगे प्राचीन भारती व्यज्ञानिक वराह महिर की, इन्होंने खगोल विज्ञान तथा जोतिश विज्ञान को अलग-अलग साखाओं के रूप में देखा था, इन्होंने ही सरप्थम चंद्रम प्रित्वी के चारो और शक्कर लगाता है, यह बात बताई थी, इनकी प्रमुख रचनाएं हैं व्रहत संहिता और पंच सिध्धान्तिका, विक्रमादित के दरवार के नौरतनों में से एक थे वराह महिर, विज्ञान, भूविज्ञान, गणित और पारिश्तिकी के छेत म इन्होंने महान योगदान दिया, व्रहत संहिता में इन्होंने भूकंप बादल सिध्धान्त दिया, जिसने विज्ञान जगत को अपनी ओर आकर्शित किया था, विज्ञान के इतिहास में सबसे पहली बार, इन्होंने ही दावा किया था कि बल है, जो गोलाकार पिथवी क के वस्तुओं को आपस में बाधे रखता है और अब इसे गुरुत्वा कर्शन कहते हैं पविश्यवाडी सठीक होने के कारण राजा विक्रमादित ने ही इने वराह की उपाधी दी थी अगर हम महावीराचारे जी की बात करें तो महावीराचारे आठी सदी के भारती गड़ तके थे ये गुलवरगा के रहने वाले थे जिन्होंने बताया कि नकारात्मक अंक का वर्गमूल नहीं होता जैनुगुरु महावीराचारे ने गणित सार संग्रह की रशना की थी वर्तमान समय में अंक गणित पर लिखा गया पहला पार्ठ पुस्तक है यह अद्भूत ब पुरित के कुछ नियम बताये थे साथ ही चक्री चतुरुज के किनारों और विकर्ण के लिए समीकरण भी इन्होंने दिये थे इन्होंने दी गई संख्याओं का लगुत्तम समापवर्द निकालने का तरीका भी बताया था अब हम बात करेंगे आरे भट की आरे भट समय के गणित का सार थी इन्होंने ही सूनि का प्रतिपादन किया था सबसे पहली बार इन्होंने ही पाई का मान 3.1416 निकाला था इनके समान में प्रथम भारती उपग्रह का नाम आरे भट रखा गया आरे भट ने ही विज्ञान के छेत्र में खास तौर पर खगोह सास्त मे बहुत योगदान दिया इस वज़े से खगोह सास्त के पिता के तौर पर ये जाने जाते हैं सूरी एवं चंद्रगहन की व्याग्यानिक व्याख्या भी इन्होने की तो साथी हो आज के वीडियो में हमने जाना भारत के प्राचीन महान व्याग्यानिकों के बारे में हम मिल अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सौस्त रहें और पढ़ते रहें